अम गाज देखते हैं कुशन फिफ्थ और एकसा इस 2.4 कुशन फिफ्थ के रहा है गाइस के रहा है इव दा पॉरिनोम्यल एकस की पोबर 4 माइनस 6x3 प्लस 16x3 माइनस 25x प्लस 10 इस डिवाइद बाइन अजर पॉरिनोम्यल सबसे पहले कि हमारे इस पॉरिनोम्यल को वमने एकस कवर माइनस 2 x प्लस के से जब डिवाइड किया ना तो हमारा रिमाइंडर आया क्यारा दराम रिमांडर कंस आउट टूपी X प्लस ए मतला हमारा आर आया x प्लस ए तो क्यारा k और a की value निकालो k हमारा यह रहा और a हमारा यह रहा तो क्यारा k और a की value निकालो तो सबसे पहले क्यारा कि हमारे यह polynomial इससे divide करना तो मैंने सोचा सबसे पहले यह करें डिवाइड करो तो मैं डिवाइड कर देता हूं ठीक है अब इसको डिवाइड करते हैं सबसे पहले मुझे क्या करना है देखो एक स्क्वेर से X4 नह그렇ना हमें छहें नैं मैं पहले पाली टम बनाता हूं तो x2 से 2 b एक्स क्वेर में मैं क्या multiply करूं मेरा x की power 4 आजाए x2 में मैं x2atран का multiply करूं तो x2atran 4 आजाए लिए तो x2 में एक्सक्वे का multiply किया थौ मेरा x кил पाफर 4 आ करेता हूँ यह उन्हीन है तो यह माइनिस ऐतो यह multi से प्लस है तो यह माइनुस धनी एक पूरा कट जाएगा किरा माने 6XQ ॐस 2X 3 teamSo that was 4X 3dv न्हीन संव और ही से माइने 6200 देखो जब भी किया आज हमा तुस को ला रवा करके देखें इस वे अब यह माइनस का की एक स्कूयर अब यह मैं मैं इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि जो नीचवाल इकूशन नहीं उसके सबकरे मैंने साइन प्लट दीए यह वाला प्लस जो है माइनस हो चुगाई ठीक है तो 16 16 x square minus ka k x square इसको solve करना अब x square इसमें से common ले लूँगा बागी बचा किया 16 minus k तो इसको यहां पर लिख दूगा इसको यहां पर लिख दो क्या जाएगा प्लस का 16-0 के x-square यह x-square कुछ है पहले लिखो चाहिए बाद में लिखो इक बात है तो अच्छा लगता है इसलिए मैं बाद में लिखूँगा हमेशा ठीक है 16 मैंस के एक स्क्वेर और बागी का बचा बस बागी कुछ नहीं है बागी जो यह ना माइनस 25 फ्लस टैन जो बच रहा है उसको नीचे उतार दो ऐसे कैसे माइनस 25 एक एक्स प्लस का 10 ओके दिननिहां मुझे क्या करने पहले बनानी मैंने इस फोर एकस क्यूब ओके ऐं ऐन मैंने सalion doesn't may my mind as 400 असा फी तोmers लिखेंगे स्वेर में मैंने माने स्ट्पूरेव्ण हारे मैं मैंने स्ट्पूर एग्या माइनस मैंने स्ट्पूरल कि मैंने स्ट्पूरेश कितना बेद Being a और RAW केgender लिएंड अ कोईर के मिलिक्लिकैशन डिवाइड अडिशन मिस्टेख बहुत हो गी मैने सब्सके आट तो यह फोर के K in ये माानमिस है तो ये प्लस हो जाएगा अब ये मांईनस 4X की वे फूर घाप पूरा कփट घया आदधर के आगा तो के वाली जासी तंप माल एक उसको हो जाक हूं मैं आपब्लस आगा state कि ओड्स धोस यह बर रभ difference meaning 8 8 minus k x square हागया हमारा ठीक है तो यहाँ पर लिखो 8 minus k x square ठीक है अब इसको देखो minus का 24x minus का 25x plus का 4kx इसमें से common क्या मिल रहा है x common मिल रहा है तो x को common ले लो सबसे पहले देन माइनस का 25 plus का 4k यहीं बचा इसको ऐसे का सी हाँ लेक दो बचा प्लस 25 minus 4k x यही है minus 25 यहार minus 25 plus का 4kx ठीक है minus 25 plus का 4kx बागी बचा क्या 10 यहां पर तो 10 को ऐसे का सी नीचे उतार दो ठीक है अब देखो अब मुझे x square से 8 minus k x square लाना है x square से 8 minus k x square लाना है तो x square में क्या multiply करूं 8 minus k का multiply कर दूंगा x square में 8 minus k का multiply कर दो 8 minus k x square हाज़ेगा मेरा ठीक है थेक है देन minus 2x into 8 minus k यह करके multiply करो यह सारे रफ़क का काम है जो मैं कर रहा हूँ नहीं teacher को नहीं दिखाना teacher को बस यह दिखाना जो मैं यहां पर कर रहे है यह रफ़क का काम है सारा माइनस 2x into 8 minus k कितना हो जागा यह माइनस 2x को दोनों तरफ multiply करेंगे यह आप ही multiply मत करो ऐसे कैसी रहें दो ठीक है क्या है माइनस का 2 8 minus k x को हमेशा बाद में लिखता हूँ तो x को बाद में लिखता हूँ ठीक है तो माइनस 2 8 minus k into max इतना हो गया देन प्लस का के इंटू में 8 minus k के इंटू में 8 minus k इसको solve कर दो ठीक है अभी चाहिए इसको ऐसे कैसी लिख दो 8 minus k into में k ठीक है इतना हो गया यह इसको अभी multiply मत करो ऐसे कैसी लिख दो ठीक है सही है बिल्कुल देन इसको solve करो बस अब यह plus minus का गलती होईगी हमेशा हर 90% बचों से होईगी ठीक है आपको दियान रखना है यह plus है यहाँ पर तो minus हो जाएगा यह minus है तो यह plus हो जाएगा यह plus है तो यह minus हो जाएगा ओके देन यह पूरा का पूरा गट गया 8 minus के x2 में से minus 8 minus के x2 गया पूरा का पूरा कट गया टू मेंसे 2 गया 0 4 मेंसे 4 गया 0 तो सेम में से सेम गया हमेशा 0 जाता है देन अब इसको solve करो ध्यान से माइनस का 25 प्लस का 4 के इंटू में x माइनस 2 इंटू में 8 माइनस के इंटू में x देन इसको solve कर दो यह सही कहा ना मैं यह पर देख लूँ जा रहा माइनस 25 प्लस 4 के यह plus है ना यहाँ पे प्लस का sign आएगा ठीक है यह माइनस का जब प्लस बना चुके है ठीक है हमने sign change कर दिया तो प्लस वाला जाएगा ना अपर प्लस टू यह माइनस के x बस अब हमारा अंसर सही आएगा बिल्कुल देन माइनस 25 प्लस 4 के सबसे पहले सबसे बहुत कर दिया ने बागी जो बचा उसको अंदर लिए को अंदर लिए टो मैंने के वाचा देन इसको स्वाल करो माइनस 25 प्लस 4K प्लस का 16 माइनस का 2K इंटु में X यह आ रहा है दैन इस यह स्वाल करो माइनस 25 प्लस 16 यह आजएगा हमारा माइनस का 9 देन यह 4K मेंसे 2K गया प्लस का 2K इंटु में X तो हमारा यहाँ पर क्या जएगा माइनस 9 प्लस 2K इंटु में X ओके अब इसको स्वाल करो 10 माइनस 8 माइनस के इंटु में के इसको स्वाल करोगे के यह आजहागा 10 माइनस 8 के माइनस के का स्क्रेश यह आएगा ना ग Wochen ना तो 302 में के के स्कूर हो जागा और यह कल्या आजएगा हमारा प्लस का यह इसको इसको फ्लिए करता थो एसए कैसी लिख दो 10 माइनस 10-8-k into k इसको मैंने ऐसे कैसी लिख दिया 10-8-k into k अब यह ऐसे कैसी लिख दो बाद में हम solve कर देगे तो यह हमारा remainder आ गया तो remainder यह हमारा remainder है अब देखो question में remainder क्या दिया था x plus a अब इस question को करने का तरीका क्या है देखो एक हमारा remainder यह आ गया और question में असली जो मैं हमें remainder यह था कहरते है remainder हमारा यह है ठीक है तो remainder असली में यह है हमारा यह है तो यह दोनों तो equal होने चाहिए अब यह दोनों equal होंगे तो देखो जैसे इसका coefficient है 1 x का coefficient 1 है तो इसका x का coefficient भी तो यह भी तो 1 ही होगा यह जो पूरी टाम है यह पूरी टाम यह भी 1 ही होनी चाहिए क्योंकि यहां पर असली में जो हमारा remainder आ रहा है वो x प्लस यह ही तो आ रहा है x का coefficient 1 है तो यहां भी x का coefficient 1 ही होना चाहिए तो हम इस वाली टाम को 1 k को लिख देंगे minus 9 plus 2 k is equals to 1 okay तो यहां से अब k की value आजाएगी 2 k is equals to 1 plus 9 9 यह तरह जागे plus 9 हो जागा तो k is equals to कितना आ गया 10 by 2 2 नीचे जाला गया 1 plus 9 10 10 divided by 2 कितना गया 5 तो k की value आगी मारी 5 then अब यहां से हम इसकी value नकल देंगे ए की देखो अब देखो हमारा constant term क्या ही है ए यह हमारा basically constant है ठीक है ए हो गया k हो गया m हो गया n हो गया जब यह ऐसे कुछ दिया हो ना तो यह हमारे constants होते है तो देखो अब यह हमारी constant term यह है पूरी की पूरी ठीक है देखो इसमें k है के और इसमें हमारे constants term ही है देखो 10 है 8 है k है तो यह पूरी constant और यह constant equal नहीं होगी तो यह वाली पूरी constant is equals to यह वाली constant होगी तो बसे बाद से निकाल दो 10 minus 8 minus k into k is equals to a यह होगा अब k की value जो हमने निकाल लिए हो यहाँ पर डाल दो 10 minus 8 minus 5 यह की जगा 5 डाल रहोंगा जो मैं इन 2 में 5 is equals to a आजाएगा हमारा यह 10 minus 8 minus 5 कितना हो जाएगा 3 3 and 2 में 5 तो यह कितना आजाएगा हमारा 10 minus 15 is equals to a तो 10 में से 15 गाए minus 5 is equals to a that's it यह हमारा answer a is equals to minus 5 यह question जब भी paper में आएगा तो सबसे ज़्यादा marks वाले questions में आएगा ठीक है यह एक marks दो marks में नहीं आएगा ऐसे नहीं आएगा सबसे ज्यादा marks वाले questions में आएगा हमेशा ठीक है क्योंकि question landy है time लेगा और बस आपको इसमें क्या करना है divide सही कर दिया answer बिल्कुल सही ठीक है तो that's it हमारा 2.4 का question 5 भी हो गया complete तो 2.4 हो गए मारे complete that's it 6.1.5ि में वह दो करेको ऑ्ला करेको पतािए बना ही है तो जऑा gonna neo कमाय जढे ईसमें का बढ़ा कर भी हैगा प्ला करेको टो कर्षक मारे को इसथे है प्ला कर्मान खबात तो 3.112ृ湮 करते वह वाले भी है هौने